हलो दोस्तों इस वीडियो हम बात करने वाले हैं कि आई टेकनिक के फर्स सेमिस्टर में अडमिशन किसे लेना है जी हाँ दोस्तों तो सबसे पहले तो यह समझे कि अगर आपने जो आई टेकनिक है दो साल की कंप्रीट करी है और इंजिरिंग टेड से करी है और इसके लावा आई टेकनिक करने के बाद जो आपकी एज है 19, 20, 21, 22, 23 इस रेंज में है तो ऐसी कंडिशन में जब आप पॉल टेकनिक करने जाएंगे तो वहाँ पर जो पॉल टेकनिक है लेटरल एंट्री से थर्ड सेमिस्टर में अडमिशन लेने के बजाए आपको वहाँ पर पॉल टे इंजिनिरिंग तो ऐसी कंडिशन में कि जब आप लेटरल एंट्री के थरू टेकनिक करते हैं तो वहाँ पर आपकी जो डिप्लोमा कंप्रीट होता है वह आपका दो साल में ही कंप्रीट हो जाता है तो ऐसी कंडिशन में जब आप आपका डॉक्मेंट वरिफिकेशन होते ह और जब document verification का time आता है वो आपके document check करते हैं, government sector वाले तो वहाँ वो देखते हैं कि जो minimum qualification थी वहाँ पर वो Diploma in Engineering, 3 year diploma in Engineering मंगा गया है और वो आपने 2 साल में complete किया है, तो ऐसी condition में document verification में ऐसे स्टूडेंट्स को बाहर कर दिया जाता है, जिनकी जो पॉल्टेक्निक है, वो केवल दो साल में कम्प्लिट हो रही है, हाला कि ये जो स्कीम है, गौर्मेंट, सेंटर गौर्मेंट ने ही निकाली है, लेकिन उन्होंने इसके आगे का रास्ता, जो गौर्मेंट जॉब्स हैं, वहाँ पर वो close वहाँ तक नहीं पहुचाया, तो बहुत दुख की बात है, कि गौर्मेंट ने आपको एक option तो दे दिया, लेकिन कोई vacancy आती है, वहाँ पर केवल 3-year diploma in engineering ही लिखा जाता है, जबकि वहाँ पर ITI वालों को consider करते हुए, इसके अलाबा एक option और देना च से किया हुआ होता है, उनका वो 2 साल का polytechnic बेकार जलाता है, तो दोस्तों आपके साथ ऐसा ना हो, तो जब आप polytechnic करने जाएं, तो वहाँ पर आपको first semester में ही admission लेना है, यही main वज़ा है, जो मैं आपको कह रहा हूँ कि आप first semester में admission लिए, हो सकता है, कुश सेक्टर उसक जब document verification में वो भार हो गए, तो आपके साथ ऐसा ना हो, तो age आपकी कमी ही होगी, 19, 20, 21, 22 साल में अगर आप polytechnic करने जा रहे हैं, तो कोई जदा age नहीं है, तो अगर आप 23 साल में भी आप polytechnic करने गए, और उसके बाद 3 साल आपके वहाँ लग गए, तो 26 साल हो गए, फि आपर state government की जो vacancies हैं, उसको आपको ignore करना है, उसको focus मेरके तैरी नहीं करनी, इस पर मैंने पहले सही video बनाई वी है, आप आई link में जाके वो video देख सकते हैं, इसके लाव अगर आपने जो ITA की है, वो engineering line की एक एर वली trade से ITA कमीट करी है, और आप polytechnic करने जाते हैं, चाह रहे हैं, तो ऐसी condition में आप मैं पहले ही video बना के आपको बता चुका हूँ, कि उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ITA के साथ साथ या ITA कमीट करने के बाद, आप NIOS जो National Institute of Open Schooling है, वहां से आप Hindi English में से एक subject लेके, और इसके साथ साथ Math और Science, अगर आप इन तीन subjects के स साथ अपनी IOS के जो schooling का जो तीन exam क्लेर कर लेते हैं, तो उसके बाद आप eligible हो जाएंगे कि पोल टेकनिक के first semester में admission लेने के लिए, क्योंकि जो पोल टेकनिक का minimum qualification है, admission के लिए, वहां पर math, बलाब आपके 10th pass आप होने चाहिए, उसके साथ आपके बाद math, science होनी चाहिए, तो अगर आप NIOS से ही अपना math और science clear कर लेंगे और इसके लाबा 10th pass पहले से हैं, तो इस condition में आप मज़े से पोल टेकनिक के first semester में वहाँ पर आपको admission मिल जाएगा, और आपके लिए better ही होगा, क्योंकि अगर इस age group के आप हैं, और उसके बाद आप NIOS से ये दो subject clear कर लेते हैं, तो आपको मज़े से वहाँ first semester में ही admission मिलेगा, और वह आपके लिए better भी है, आपसे गलती नहीं होगी, third semester में later entry के admission लेने की, इसके लाबा अगर आपकी age आईटे complete करने के बाद 26, 28, 29 साल की range में आती है, तो ऐसी condition में आपका polytechnic का first semester में admission लेना समझदारी नहीं होग क्योंकि ऐसी condition में government job की age है आपकी हो निकल चुकी है, इस पर मैं अलक्स एक video बना चुका हूँ, आप i-link में जाके उसको देख सकते हैं, या फिर आप इसी age 26, 28, 29 की age group के हैं, तो ऐसी condition में चाहिए आप polytechnic के later entry med mission ले या आप direct b-tech भी कर सकते हैं, इसके उपर भी मैं video बन से पूछ जाते हैं, उनमें मैं पहले से ही videos बना चुका हूँ, तो समझधारी आपके लिए ये होगी कि आप, जो आप question में से पूछ रहे हैं, एक बार जो इस channel है, इस channel के videos वले column में जाके, वहाँ पर video ढूण के, अपने question का जवाब पहले उस videos के form में देखें, क्योंकि 90 percent आपके question के जवाब में दे चुका हूँ, और इसके लावब आप वहाँ पर एक playlist भी है, तो आप ऐसा भी कर सकते हैं, कि वहाँ प्ले लिस्ट में जाके भी, आप वहाँ पर video, अपने question के जवाब, वीडियो के देख सकते हैं, क्यों playlist भी अलग बनीवी है, तो अगर आप videos की column में जाके या playlist की column में जाके अगर वो videos वहाँ पर ढूंडें, तो आपको maximum आपके question के जवाब मिल जाएंगे, हाँ, अगर उसके बावजूद आपको, आपका question का जवाब नहीं मिला है, वीडियो इतने ढूंडने के बाद नहीं महनत करने के बाद, तब आप comment box में आके question में से पूछ लिए आते हैं, तो ऐसी condition में detail में जाके उनके जवाब देना बहुत मुश्किल हो जाता है, तो कम से कम शब्दों में मुझे जल्दी से जल्दी सारे जो comments होता है, वो cover करने पड़ते हैं, तो ऐसी condition में आपके लिए समझदारी है, कि आप इस channel के videos वाले में, Namaskar.